नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो का टॉपिक है C program to check input number is palindrome और नॉट. दोस्तों, जो हम C programming सीखने की जो सीरीज चल रही है, इसमें आज हमारा ये प्रोग्राम है। सबसे पहले हम यूजर से एक नंबर इनपुट कराएंगे और चेक करेंगे कि वो पैलिंड्रोम है या नहीं। तो पहले आपको पता होना चाहिए कि पैलिंड्रोम नंबर्स होते क्या हैं। मान लीजिए यूजर एक नंबर इनपुट करता है 121, फिर आप इस नंबर को रिवर्स करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसको रिवर्स करने के बाद जो नंबर आ रहा है वो आ रहा है 121। फिर आप इस रिवर्स नंबर को और जो नंबर यूजर ने इनपुट किया था दोनों को कंपेयर करते हैं। तो अगर इनपुट नंबर और रिवर्स नंबर दोनों इक्वल है, जैसे कि आप देख सकते हैं इस एग्जांपल में यूजर ने इनपुट किया था 121 और रिवर्स होने के बाद भी ये नंबर 121 ही आ रहा है। जब इनपुट नंबर और रिवर्स नंबर दोनों इक्वल होते हैं तो उस नंबर को हम palindrome number कहते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों ये प्रोग्राम बनाते हैं। सबसे पहले हेडर फाइल लिखते हैं stdio.h और conio.h header file. फिर मेन फंक्शन के अंदर आपने वेरिएबल्स डिक्लेयर किए n, num, d और रिवर्स वेरिएबल। ओके, देखते हैं मेमोरी में किस तरह से स्टोर होते हैं। हमने वेरिएबल डिक्लेयर किए num, n, d और रिवर्स rev। Okay, initially जब आप इन वेरिएबल्स को डिक्लेयर करते हैं तो इनके अंदर गार्बेज वैल्यू होती है, लेकिन सिर्फ rev variable के अंदर वैल्यू है 0, जो कि आपने डिक्लेरेशन टाइम पर स्टोर की है। फिर क्लियर स्क्रीन फंक्शन, अब हम यूजर से एक नंबर इनपुट करा रहे हैं, एंटर the number. उस नंबर को यूजर ने इनपुट किया और हमने n variable पर उसे स्टोर कराया यूजिंग scanf function. Okay, तो अब n variable की वैल्यू हो गई है 121। n variable की वैल्यू को हमने एक दूसरे वेरिएबल जिसका नाम है num, num, तो उसमें भी स्टोर कराया है, क्योंकि दोस्तों हम रिवर्स करने के बाद हमें कंपैरिजन भी करना है। ओके, तो हम इस जो नंबर यूजर ने इनपुट किया है उसे हमने num variable में स्टोर कर लिया है। ओके, तो num variable की वैल्यू भी अब होगी 121। चलते हैं अब इसको रिवर्स करने का प्रोसेस चलाते हैं, जैसे कि इससे पहले वाले प्रोग्राम में भी आपने देखा था। जब तक n की वैल्यू 0 से ग्रेटर रहेगी तब तक ये लूप आपका चलता रहेगा। इसके अंदर हमने लिखा है तीन statement, d equal to n modulus 10, reverse equal to reverse into 10 plus d और n is equal to n divide by 10। अब मैं आपको इस लूप का जो प्रोसेस है वो स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ। अभी n variable की वैल्यू है 121 is greater than 0, condition true।
अब ये तीन स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होंगे। पहला स्टेटमेंट है d is equal to n modulus 10। जब आप n की वैल्यू को 10 से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर रिटर्न कराएंगे तो आपको रिमाइंडर मिलेगा 1, जो कि इस नंबर की लास्ट डिजिट है। ओके, तो जब ये लूप आपका फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा तब d variable की वैल्यू हो जाएगी 1। रिवर्स में देखिए rev variable की वैल्यू क्या होगी, अभी रिवर्स में था 0, 0 की मल्टीप्लाई 10 से 0 प्लस d की वैल्यू 1 को आप ऐड करेंगे तो रिवर्स वेरिएबल की वैल्यू भी 1 हो जाएगी। उसके बाद n को आप डिवाइड करेंगे 10 से तो नंबर मिलेगा आपको 12। अब n variable की वैल्यू हो गई है 12। जब ये लूप आप सेकंड टाइम एग्जीक्यूट होगा, क्योंकि अभी n variable की वैल्यू 0 से ग्रेटर है, तब d की वैल्यू मिल जाएगी आपको 2, जो कि n variable की लास्ट डिजिट थी, ठीक है। और रिवर्स की वैल्यू है 1, जिसमें आप 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 10 और प्लस 2 तो ये हो जाएगा 12, और n की वैल्यू रह गई 1। ये अभी भी 0 से ग्रेटर है, तो ये लूप आपका थर्ड टाइम एग्जीक्यूट होगा और d की वैल्यू हो जाएगी 1, रिवर्स वेरिएबल में वैल्यू आ जाएगी 121 और n variable की वैल्यू हो जाएगी 0। ओके, आप जब ये कंडीशन चेक करेंगे लूप के अंदर तो 0 is greater than 0, ये कंडीशन हो जाएगी फॉल्स। जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि रिवर्स वेरिएबल के अंदर अब जो करंट वैल्यू है वो है 121 और n variable की वैल्यू हो गई है 0, तो लूप जो है वो आपका टर्मिनेट हो चुका है। और num variable की वैल्यू है 121 जो कि यूजर ने इनपुट की थी। तो अब हम num variable की वैल्यू और रिवर्स वेरिएबल की वैल्यू, इन दोनों वेरिएबल्स की वैल्यू को कंपेयर करेंगे, ठीक है। अगर ये दोनों वैल्यू इक्वल है तो हम कहेंगे कि ये नंबर जो है, जो नंबर यूजर ने इनपुट किया था वो नंबर एक palindrome number है, और अगर इक्वल नहीं होता है तो हम कहेंगे कि ये palindrome number नहीं है। तो कंडीशन लगाते हैं, इसमें कंडीशन लगाते हैं हम if else के थ्रू। तो इफ में हम लिखते हैं num is equal to reverse, दोनों वेरिएबल को हमने कंपेयर किया। कंपैरिजन करने के लिए हम यहाँ पर डबल असाइनमेंट ऑपरेटर लिखते हैं। अगर ये कंडीशन ट्रू है, जैसे कि आप इस प्रोग्राम में देख सकते हैं कि num और रिवर्स की वैल्यू दोनों की सेम है, दोनों इक्वल वैल्यू है, तो ये प्रिंट हो जाएगा नंबर is palindrome. और अगर ये कंडीशन आपकी फॉल्स हो जाती है, मान लीजिए यूजर कोई और नंबर इनपुट करता और वो रिवर्स होने के बाद इक्वल नहीं होता, तब हम एल्स पार्ट में प्रिंट कराएंगे कि नंबर is not palindrome. इसी तरह से प्रोग्राम क्लोज। उम्मीद करता हूँ आपके प्रोग्राम क्लियर हो गया होगा। जब आप इस प्रोग्राम को रन करेंगे अपने टर्बो सी कंपाइलर पे तो आपको कुछ इस तरह का आउटपुट मिलेगा।
एंटर the number 121 user ने इनपुट किया, या कोई भी अदर नंबर यूजर इनपुट कर सकता है। उस नंबर के बेसिस पे अगर वो रिवर्स होने के बाद भी सेम है तो वही पर्टिकुलर स्टेटमेंट आ जाएगा। जैसे 121 के केस में आया नंबर is palindrome. ठीक है, तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपका ये प्रोग्राम क्लियर हो गया है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching this video.